इस शो के प्रायोजक है माँ भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड मतलब a complete floor solution new zero mile Dadar road Muzaffarpur.
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav की बड़ी सभा हुई है। कुरहनी विधानसभा में उपचुनाव होने हैं और इन दोनों बड़े नेताओं ने आज जनसभा की। अभी तक हालांकि एक घंटा हो चुका है, फिर भी आप भीड़ देखेंगे, ट्रैफिक जैम की स्थिति है और नेता यहाँ महागठबंधन के हमारे साथ मौजूद हैं, जेडीयू नेता भी यहाँ पर हैं, निराला जी हैं, उनसे बात करेंगे सीधे सीधे कि क्या स्थिति आपको लग रही है आज की सभा के बाद, कितना कितनी उम्मीद है?
देखिए, यहाँ कम से कम हम लोग 25 से तीस हज़ार से चुनाव जीत रहे हैं। माननीय मुख्यमंत्री के आ जाने के बाद हम लोग समझ रहे हैं ये संख्या बढ़ के हम लोग 30-40 के पास आसपास जाएंगे।
तीस चालीस हजार के आसपास जाएंगे। कुछ और नेता हैं, उनसे बात करेंगे। पुराने नेता हैं, राजनीति बहुत अच्छी तरह से समझ रहे हैं। आज दोनों नेताओं का कॉम्बिनेशन था, मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री दोनों आए हुए थे। अब कैसी उम्मीद लग रही है कुरहनी में?
अब तो उम्मीद लग रहा है कि तीस से पैंतीस हजार का लीडिंग होगा और आज के मीटिंग काफ़ी प्रभावित हुआ और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ये और उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav दोनों साथ थे, joint मीटिंग हुआ है और आज का मीटिंग का काफ़ी प्रभाव क्षेत्र के जनता पर पड़ा है।
कितना प्रभाव पड़ेगा? फिर
प्रभाव तो बिल्कुल पड़ेगा और आज का सभा देखने से यह महसूस होता है कि हम लोग पच्चीस हज़ार से ऊपर से लीड करेंगे।
वो जहाँ से बड़ी जीत
नहीं, बोचहां से ऐतिहासिक जीत होगी ये। अब हम लोग बिल्कुल जीतेंगे और इसमें कोई कसर नहीं है। और माननीय मुख्यमंत्री डिप्टी सीएम साहब ने काफ़ी काम किया है और लोगों ने यहाँ काफ़ी सराहना भी किया है, तो इसलिए हम लोग ज़मीनी स्तर पर काम किए हैं। जीत निश्चित है, अब पक्की है जीत।
होगी। आज की जो सभा हुई है उसके बाद लोग और जीत को प्रगाढ़ कह रहे हैं और कह रहे हैं कि जीत होगी, क्या कहें?
जी, आज ये जन सैलाब साबित कर दिया। माननीय बिहार के लोकप्रिय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी और उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav जी आकर यहाँ जो जन सैलाब कुढ़नी विधानसभा क्षेत्र में उमड़ा है, यह साबित कर दिया है कि यहाँ से भाजपा का सफाया हो जाएगा और यहाँ मनोज कुशवाहा रिकॉर्ड मतों से जीतेंगे और 2024 के लोकसभा चुनाव में बिहार के लोकप्रिय मुख्यमंत्री माननीय नीतीश जी को पीएम की कुर्सी पर देखना चाहते हैं। और देश की जनता आज महंगाई, बेरोजगारी से तबाह है। आज आप देख रहे हैं इस देश में भाजपा गठबंधन के लोग इस देश में सामाजिक न्याय की धारा को कमजोर करने के काम कर रहे हैं और मंदिर मस्जिद के नाम पर समाज को में नफरत पैदा करके बांटना चाहती है। इनके काले मंसूबे को 2024 के लोकसभा लोकसभा चुनाव में विपक्षी की नेता सभी लोग माननीय नीतीश कुमार जी के पीछे गोलबंद होने का काम करेंगे।
कि कुरहनी की चुनाव को लोग 2024 के चुनाव से जोड़ के देख रहे हैं, लोकसभा चुनाव। आप ये कह सकते हैं कि कास्टिंग मान रहे हैं, महिला नेत्री हैं हमारे साथ। तो आज की सभा के बाद क्या आपको लग रहा है, कितनी उम्मीद लग रही है?
उम्मीद तो काफ़ी लग रही है। आज की सभा की जो सैलाब उबड़ा था, आज आप लोगों ने भी देखा है, इससे तो काफ़ी उम्मीद लग रही है कि मनोज कुशवाहा जी भारी मतों से जीतेंगे और इनको हराने वाला अभी तक कोई भी माए का लाल पैदा नहीं हुआ। बस इतना जान जाइए, बहुत अच्छे मतों से जीतेंगे। सैलाब, इतनी सैलाब जो उमड़ी है, इतनी भीड़ उमड़ी है, इससे यही चीज़ साबित हो रही है कि वो भारी मतों से जीतेंगे और भाजपा का जो भी मनोकामना है वो सब टूटेगा। हमारे बिहार में भाजपा कभी नहीं आ सकती है ये, क्योंकि हम लोग नीतीश कुमार को हम लोग पीएम की कुर्सी पर देखना चाहते हैं। ये बिहार के, बिहार से सीख है पूरे पूरे देश के लोगों को लेना चाहिए कि बिहार को उन्होंने कितना डेवलप किया है, बिजली, रोड और ये जितना भी पूरा मतलब लोगों को इतना बढ़िया जो बिहार को अब लोग देखते हैं अच्छे निगाह से, पूरे बिहार को लोग बहुत अच्छे निगाह से देखते हैं। और इसलिए अगर हम लोग ये कामना करते हैं, हम लोग दुआ करते हैं कि अगर नीतीश कुमार जी अगर पीएम हो जाते हैं तो हमारा पूरा हिंदुस्तान जो पीएम मोदी ने 50 साल पीछे धकेल दिया हमारे हिंदुस्तान को, उसको वो उस लेवल में ले आएँगे वो।
चलिए, तो कुछ और लीडर हैं उनसे क्या क्या कहेंगे आज की सभा के बाद क्या उम्मीद?
सभा तो किरमा के मैदान में क्लियर दिख रहा था, जन सैलाब जो हाथ उठा के समर्थन दे रहे थे, उसी से आप पता कर सकते हैं कि कितना से जीत होगा। लगभग पैंतीस से चालीस हजार से जीत होने जा रही है। जी।
चलिए, तो आज की सभा भी शानदार हुई क्योंकि दोनों जो बड़े नेता हैं महागठबंधन के, डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव और मुख्यमंत्री खुद नीतीश कुमार यहाँ आए हुए थे और लोगों में कहीं ना कहीं लोग चार्ज हो चुके हैं क्या इस सभा के बाद?
लोग काफी उत्साहित हैं। पूरे कुरहनी विधानसभा उपचुनाव में जो स्थिति है, मनोज कुशवाहा जी के प्रति लोगों में काफी उत्साह है, उमंग है। पूरे कुरहनी विधानसभा क्षेत्र में हवा नहीं चल रही है बल्कि आंधी चल रही है और चुनाव परिणाम जो देखने वाला होगा, चौंकाने वाला होगा और रिकॉर्ड मतों से जीतेंगे महागठबंधन के प्रत्याशी मनोज कुशवाहा जी।
चलिए, वो तो 8 दिसंबर को पता चल जाएगा कि क्या होगा और किसके सर कुरहनी का ताज चढ़ेगा। हालाँकि देखिए, जो कार्यकर्ता हैं सभाओं में तो बातें होती हैं, लेकिन ये सभाओं में जो लोग आते हैं उनके वोट कितने कन्वर्ट होंगे ये तो जनता 5 दिसंबर को तय करेगी। जो चुनाव का दिन है और 8 दिसंबर को उसका नतीजा आ जाएगा, वो भी आप सबके सामने होगा। तो बने रहिए Bihar Live Now के खास रिपोर्ट के साथ, कुरहनी चुनाव का महाकवरेज देखते रहिए Bihar Live Now पर।
अपने सपनों के आशिया को दे एक नई पहचान माँ भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड के साथ, जो है ऑथराइज्ड डिस्ट्रीब्यूटर ऑफ
कजारिया देश की मिट्टी से बनी टाइल से देश को बनाते हैं।
और जहां मिलती है सभी प्रकार के Indian and imported granite marble sanitary एवं कोटा स्टोन का अनोखा एवं आकर्षक संग्रह।
माँ भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड मतलब a complete floor solutions.
New Zero Mile Dadar Road Muzaffarpur call double nine three four seven five three triple one.